Hello friends, this is Muktinath. I am going to cover over here Web three. What is this Web three? इसको डिटेलिंग में समझेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे जो भी आपको मैं डिटेलिंग देता हूँ, यहाँ पे upsc और स्टेट पीसीएस को जो एग्जाम्स होते हैं उसको लेके मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ, और जो भी उसकी बैकग्राउंड होगी, डिटेलिंग होगी, कॉन्सेप्ट होगा, वो मैं अच्छे से आपको समझाऊँगा। तो यहाँ पे आपको बता दूँ, ऐसे मैं आपको इंफॉर्मेशन दूँगा यहाँ पे कि सारी की सारी चीजें आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट के साथ क्लियर होंगी, और कंफ्यूजन होने पे आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं, आपको कोई दिक्कत होगी तो यहाँ से आपके डाउट क्लियर कर दिए जाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वेब थ्री क्यों न्यूज में है उसको बताऊँगा, उसके बाद वेब थ्री क्या है वो बताऊँगा, क्या-क्या उपयोग हो सकता है वो सब भी कवर करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं ये वेब थ्री है क्या। आपको स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा होगा ये वेब थ्री, इसका Web 3.o भी इसको बोला जाता है। एक्चुअली ये world wide web W W W जो है उसी के बेस पे है, लेकिन ये बहुत ही अपग्रेडेड वर्जन है। तो इसमें अंतर क्या है वो देखते हैं। इसको इनकॉर्पोरेट किया गया है कंसेप्ट की, यह एक जो सिस्टम है Web 3.o का, वह डिसेंट्रलाइजेशन के सिस्टम पे होगा, जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे आधारित होगा। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्रिप्टो करेंसी से रिलेट करके आप समझ सकते हैं कि ये कैसे होगी। एंड टोकन बेस्ड इकोनॉमी, ये टोकन बेस्ड इकोनॉमी से रिलेट करेगी। यह जो टेक्नोलॉजी है, जर्नलिस्ट इस पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखे थे कि 2.0 का, यानी वेब 1, वेब 2 और वेब 3, ये जो ग्राफ ऐसे आ रहा है, तो इनके फीचर्स, इनकी यूजेज और इनकी सिक्योरिटी, इन सब में अंतर आएँगे। कैसे अंतर आएँगे वो हम समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिए, ये जो वेब 3 है ये क्वाइन किया गया था किसके द्वारा, 2014 में इथेरियम को फाउंडर गोविंद वुड के द्वारा। और यह एक ऐसी, अ, चीजें हैं कि ये लाने के बाद एक प्रकार से रिवोल्यूशन आ गई। अब सपोज that अगर बात करूँ क्रिप्टो करेंसी की, तो क्रिप्टो करेंसी आप देखेंगे यहाँ पे, ये क्रिप्टो करेंसी आपको 2021 में जब आप इसको बूम करते हैं, जब ये बूम होती है भारत में, उसी समय ये ज्यादा वेब 3 प्रचलन में आती है। अब इसको देख लेते हैं कि इसके क्या-क्या हार्मफुल इफेक्ट भी होंगे और क्या-क्या इसके प्रभाव होंगे। तो मैंने यहाँ पे एक चार्ट के माध्यम से भी आपको दिखाऊँगा, अभी देख लेता हूँ। तो टिम बर्नर जो थे 99, 99 में डब्ल्यू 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 का कंसेप्ट लेके आते हैं, और ये कंसेप्ट उसी समय बताते हैं कि ये कंसेप्ट एक वेब 3 जो है डिफरेंट है किस कंसेप्ट से, 99 वाले कंसेप्ट से सीमेंटिक वेब। सीमेंटिक वेब तो इसमें भी आएगा, लेकिन जो 99 का कंसेप्ट है सीमेंटिक वेब का वो अलग है। वेब 3 क्वाइन किया गया था किसके द्वारा, पाल्का डॉट, फाउंडर कौन है, गोविंद वुड, जो मैं आपको बताया। यह क्वाइन करते हैं, ये फाउंडर हैं इसके।
यह एक डिसेंट्रलाइज्ड ऑनलाइन है। डिसेंट्रलाइज का मतलब आ कोई एक व्यक्ति नहीं है इसको जो रेगुलेट कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है अपने इसको मार्केट में। तो ये इस प्रकार से ये डिसेंट्रलाइज्ड है, यानी सेंट्रलाइज्ड सिस्टम नहीं है, डिसेंट्रलाइज्ड है और छोटे-छोटे लोग इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। ऐसा चीजें ये लेके आए थे। ये बहुत ही प्रकार, एक प्रकार से बोल सकते हैं कि रिवोल्यूशन आ गई। Ecosystem based on the blockchain, जो कि मैं पहले बता दिया हूं। और यह क्या करेगा, यह आपको इंप्रूव कराएगा डाटा सिक्योरिटी और स्केलेबिलिटी और प्रिवेसी, यानी जो इसके यूजर्स होंगे वेब के, वह इसको अच्छे से सिक्योर कर सकेंगे, स्केलेबिलिटी हो सकेगी और उनकी प्रिवेसी और यूजर प्रिवेसी, डाटा सिक्योरिटी की भी इसमें बात करी गई है अप टू द मार्क. कुछ ऐसे विद्वान भी हैं जो अलग-अलग राय रखते हैं इसको लेके, लेकिन मार्केट में अभी तक इसकी एक टू द पॉइंट की रिकॉर्ड्स नहीं मिलते हैं। लेकिन हाँ, कुछ हद तक जो आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूं उसमें से सारी चीजें बहुत हद तक ये मान रहे हैं कि ये होगा। डिफिकल्टी किसमें आ सकती है, क्या क्या दिक्कतें आ सकते हैं इसमें, डिफिकल्टी आ सकती है अगर ये डिसेंट्रलाइज्ड होगा तो इसमें बहुत सारे साइबर क्राइम हो सकते हैं, हरासमेंट हो सकते हैं, हेट स्पीचेज हो सकती हैं, ऐसी समस्याओं को ये जन्म दे सकता है। तो ये ऐसी चीजें हैं। कुछ ऐसे टेक्नोलॉजिस्ट हैं, टेकी हैं, जो ये कह रहे हैं कि वेब थ्री फ्यूचर का इंटरनेट बनेगा, यानी सबसे ज्यादा उपयोग होने वाला ये Web 3.o है, ऐसी उनकी मान्यता है, इस हिसाब से वो सोच रहे हैं। और ये गेन करेगा, गेन किया इंटरेस्ट का भी 2021 में क्रिप्टो करेंसी के बाद। अब इसकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग हम समझेंगे कोर में जाके अंदर में कि क्या तीनों में क्या डिफरेंसेज है, जो तीनों में 1 2 3, वेब 1, वेब 2, वेब 3, इसमें अंतर क्या है वो हम यहाँ पे समझेंगे। तो बेसिक अंतर मैंने एक ग्राफ बनाया हुआ है, इस ग्राफ के माध्यम से आपको बताऊंगा। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे यहाँ पे वेब 1.1, ये 2.0, 3.0। तो ये 1.0 क्या है, कम्युनिकेशंस की बात करी जाए तो ये ब्रॉडकास्ट के लेवल पे कार्य करता है, यह इंटरेक्ट करता है एक दूसरे को, यह जो है इंगेजमेंट लाता है मास। तो यह इसकी इंगेजमेंट क्या है, मास इंगेजमेंट हो गई, ये इंटरेक्टिव कर सकते हैं Web 2.o में, ये ब्रॉडकास्टिंग होती है। अगर इंफॉर्मेशन की बात करी जाए तो यह वेब जो वन है वो स्टेटिक रहता है, रीड ओनली पे काम करता है, यानी दिखा गया है पढ़ लीजिए। ये थोड़ी डायनेमिक बनाया गया है Web 2.o, और ये क्या है, ये पोर्टेबल है और पर्सनल है, यानी इसको आप मोबाइल में उपयोग करेंगे, इसमें एप्लीकेशंस होंगे, इसके यूजर फ्रेंडली होंगे और हाई टेक होंगे। किससे, इससे बहुत ज्यादा फोकस रहता है ये किसको, वन जो है ऑर्गेनाइजेशंस को फोकस रहता है और एक ऑर्गेनाइजेशंस इसको रेगुलेट कंट्रोल करती है। Web 2.0 एक कम्युनिटी बेस्ड सिस्टम है और Web 3.o एक इंडिविजुअल भी इसको रेगुलेट कर रहा है। ये ऐसी अपग्रेडेड सिस्टम लेके आ, आ, आ चुकी है अभी। पर्सनल अगर बात करी जाए तो ये होम पेज होती है, ये ब्लॉग्स की विकीपीडिया की तरह होती है और ये लाइव स्ट्रीम्स आप इस पे कर सकते हैं, अपनी सारे डाटा को लाइव स्ट्रीम्स कर सकते हैं। ये ऐसी Web 3.o आ रही है। कंटेंट जो है यहाँ पे वन में ऑनरशिप है, यहाँ पे शेयर हो सकते हैं, यहाँ पे आप स्वयं क्योर कर सकते हैं, इसको स्वयं देखभाल कर सकते हैं। इंटरेक्शन की बात करी जाए तो वेब फॉर्म से है, यानी वेबसाइट के फॉर्म में है, ये वेब एप्लीकेशंस के फॉर्म में है। यहाँ पे स्मार्ट एप्लीकेशंस की बात करी गई है, ये यहाँ पे देख लेते हैं आप। Smart applications in the sense आपको वेबसाइट भी बन सकती है, स्मार्ट एप्लीकेशंस यूज हो सकते हैं, मल्टी यूजेज उसी में इनबिल्ड कर सकते हैं। तो इसका स्मार्ट इंटेलिजेंस यूजेस यहाँ पे बताया गया है। सर्च जो है डायरेक्टरी है, आपको एक बॉक्स मिलेगा, वहां पे जाके आप सर्च करेंगे। यहाँ पे जो है कीवर्ड्स और टैग्स, या ध्यान रखें यहाँ पे जो भी चीज आप लोग टाइप करेंगे, सपोज आपने टाइप किया यहाँ पे upsc, तो आपको जो upsc वहां पे की टैग होंगे लिखे रहेंगे, UPSC, UPSC books, UPSC classes, ऐसे जो कीवर्ड्स वहां पे टाइप हुए होंगे वही चीज आपको सामने आएगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, ये कंटेक्स्ट का रिलेवेंस देख के आपको चीजें देगा, यानी कोई भी उल्टा सीधा चीज आपके पास कंटेंट नहीं आएगा और कंटेंट की ऑथेंटिसिटी बिल्कुल बरकरार रहेगी। ये है Web 3.o। मैट्रिक्स की बात करी जाए तो यहाँ पे पेजेस व्यू है, ये कॉस्ट पर क्लिक पर करता है, ये यूजर इंगेजमेंट, कितने यूजर जो हैं आपसे जुड़ रहे हैं उस पे ये कर रहा है, यूजर इंगेजमेंट है, जितने यूजर्स उतनी ज्यादा इंगेजमेंट ये दिखाता है। एडवर्टाइजिंग इसकी कैसे होती है, ये बैनर्स पे होती है, वेब वन की बैनर्स होते हैं जो ऐसे लंबे वाले बैनर्स पतले से होते हैं, इनको बैनर्स बोलते हैं। ये इंटरेक्टिव होते हैं, आपसे वीडियो के माध्यम से भी हो सकती है। ये बिहेवियरल यानी बैनर, इंटरेक्टिव, बिहेवियरल, ये हर प्रकार से ऐसे एडवर्टाइजिंग इसमें हो सकती है। रिसर्च की बात करी जाए तो क्या होता है, ये ब्रिटानिका ऑनलाइन वाली सिस्टम इसमें है, इसमें विकिपीडिया मान लेते हैं। ये सिमेंटिक वेब में जो रिसेंटली इसको बोला गया, ये 1999 वाला सिस्टम नहीं है, ये न्यू वाला सिस्टम है, सिमेंटिक वेब वाला। अब टेक्नोलॉजी जो है इसमें H T M L, F T P हम सभी लोग जानते हैं, इसमें पढ़े भी होंगे H T M L, H T M L, लेकिन ये फ्लैश और जावा के आसपास कार्य कर रहा है। ये क्या है, ये इसमें आ गई R D F, R D F S, O W L, ऐसी चीजें इसमें निकल के आई हैं। ये जो आपको मैं पढ़ा रहा हूं ये इतनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, थोड़ी अंदर की चीजें हैं, लेकिन आपकी बेसिक यहां से क्लियर हो जाएगी, इसलिए मैंने ये चीजें आपको डाली। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो शेयर और सब्सक्राइब कर दें ताकि चैनल को फीडबैक मिले, चैनल ग्रो कर सके। Thank you for watching पूरा ACADEMY.